हेलो दोस्तों, सबसे पहले तो आपका स्वागत है आपके और हमारे यूट्यूब चैनल digi talk में। हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है Budget 2022 पार्लियामेंट यानी लोकसभा में डिस्कस किया जा रहा है। तो हम आज इस वीडियो में आपको ये बताएंगे कि crypto से रिलेटेड क्या बातें हुई। तो इस छोटे से वीडियो को स्किप किए बिना पूरा देखें। अभी तक दो बातें निकल के आ रही हैं। पहला कि RBI will issue a digital rupee starting 2022-23, जो कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को यूज़ करेगी। जो दूसरी बात निकल के आ रही है, और ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है क्योंकि as an investor this is important for every crypto investor, वो ये है कि अब आपको जो है 30% टैक्स देना होगा। यानी अब आपकी जो भी कमाई होगी डिजिटल एसेट से, यानी Cryptocurrency से या फिर एनएफटी से, उसके लिए आपको जो है 30% टैक्स लगेगा और इसके साथ साथ आपको जो है 1% का एक्स्ट्रा चार्ज भी लगेगा for transaction of the income from this digital assets. Now if you look at point number 2, then it will make you happy and sad both. आपको खुशी इसलिए होगी क्योंकि इस चीज़ से तो कंफर्म पक्का हो जाता है कि crypto को बैन नहीं किया जाएगा। तो जिन भाइयों को अभी भी ये कन्फ्यूज़न था कि crypto को बैन कर दिया जाएगा, तो इससे कंफर्म हो जाता है कि Cryptocurrency को बैन नहीं किया जाएगा। और दूसरा चीज़ यहाँ पे खुल के बताया जा, जा रहा है कि crypto आपका करेंसी नहीं बल्कि एक एसेट है। अब जो सैड होने वाली बात है वो ये है कि अब आपको जो है 30% टैक्स देना होगा। अब ये जो 30% टैक्स है वो कितने इनकम तक लगेगा और कितने इनकम तक नहीं लगेगा या फिर पूरे में लगेगा, इसके बारे में हम कमिंग वीडियोस में डिस्कस करेंगे। Thanks for watching. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें digi talk को। See you in the next video.